हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। I think आप सभी ने कभी ना कभी सुना होगा, पढ़ा होगा भोपाल गैस त्रासदी के बारे में। उन्नीस सौ चौरासी में यह हुई थी union carbide नामक एक कारखाने में, जहां से मिथाइल आइसोसाइनेट नाम की जहरीली गैस निकली। उसी जहरीले कारखाने में आज फिर आगजनी की घटना हुई, भीषण आग लगी और लोग काफी दहशत में आ गए क्योंकि एक बड़ा सा काले धुएं का गुबार उस स्थान पर दिखाई दिया। कई लोगों का कहना था कि यह घटना वास्तविकता में एक इंडिकेशन है, क्योंकि अभी से कुछ समय पहले आप इत्तेफाक कहिए या फिर एक ऐसी घटना जो कुछ इंडिकेट करना चाहती है that near about 300 million ton जो जहरीला कचरा है, ये कचरा बेसिकली उस स्थान पर इकट्ठा है। और अभी से कुछ समय पहले बीते मंगलवार को कोर्ट ने आदेश दिया था कि भाई इसका प्रबंधन करा जाना चाहिए और इस पर सुनवाई भी हुई थी और आगे इसी महीने दोबारा सुनवाई भी होनी है। तो भाई अब यहां पर जानने योग्य बात है कि एग्जैक्टली ये घटना हुई क्या है। तो यहां आप देख पाएंगे कि बेसिकली जो डेट थी आज की तारीख में हुआ यह कि दोपहर के समय अचानक से उस स्थान पर जो है वो आग लगी। अब आग के कारणों का तो फिलहाल कोई पता नहीं है, लेकिन एक स्पष्ट तौर पर यह कहा गया कि जिस समय पर union carbide में उन्नीस सौ चौरासी में जब दुर्घटना हुई थी उसके पश्चात इसे जो है वो पूरी तरह से बंद कर दिया गया था। अब बंद करने के पश्चात यह निर्णय लिया गया था कि समय के साथ जब इस स्थान में कचरे के प्रबंधन के लिए हमारे पास आवश्यक संसाधन होंगे, यहां के कचरे को जो है डिस्पोज करा जाएगा। तब तक कारखाना बंद होगा और पुलिस बाकायदा उस स्थान को जो है वो सील पैक रखेगी। पर समय के साथ धीरे-धीरे करके यहां पर लोगों की घुसपैठ जो है वो बढ़ने लगी। अब दीवारों में बड़े-बड़े छेद कर दिए गए, लोग वहां प्रवेश कर जाते हैं, सामान को चुराने की घटना हो या इस प्रकार की घटनाएं लगातार चलती रहती हैं। और साथ ही वहां पर घास फूस झाड़ियां काफी उग चुकी हैं। कारण का पता नहीं, पर आग इसी स्थान पर लगी और यहां का जहरीला कचरा कहा जाता है कि ये काफी ज्यादा जला और इस जलने के कारण जो है वो आसपास का माहौल भी प्रदूषित हुआ। अब एग्जैक्टली क्या उसके आउटकम्स होंगे ये आने वाले समय में धीरे धीरे करके हमें पता चलेगा। अब यहां पर एक बात जो है वो जानने योग्य है कि अभी से कुछ समय पहले ही, जैसा मैंने आपको बताया, मंगलवार को जो मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट है जबलपुर में, इस हाईकोर्ट ने हियरिंग की थी। हियरिंग किस बारे में थी? तो यहां यह बताया गया था कि बेसिकली जो union carbide है, जहां पर यह दुर्घटना हुई थी, वहां आज के समय लगभग तीन सौ सैंतालीस एमटी अर्थात इतनी अधिक मात्रा में कचरा यहां पर उपस्थित है। और यह कचरा कर क्या रहा है? तो यह कचरा जिस स्थान पर इकट्ठा है वहां से रिश्ते हुए जमीन के अंदर जा रहा है और यह अंदर जाता हुआ कचरा उस स्थान के भूमिगत जल को प्रदूषित कर रहा है, ग्राउंड वाटर कंटेमिनेशन हो रहा है। इसकी सुनवाई के लिए जो है वो कोर्ट ने सरकार को बुलाया और सरकार ने भी इस स्थान पर जो है अपना पक्ष रखा स्पष्ट तौर पर। हुआ ये कि यहां पर यह बताया गया कि सरकार के द्वारा जो है वो पीथमपुर जो धार में आता है उस स्थान पर, बेसिकली पीतमपुर धार एक इंडस्ट्रियल एरिया है, अगर मैं आपको बताऊं मध्य प्रदेश में ये आता है। इस स्थान पर जो है वो 126 करोड़ की राशि से, यानी कि इतना सारा पैसा देकर उस कचरे को डिस्पोज करा जाना है जो कि भोपाल गैस त्रासदी के समय union carbide में जो है वो अभी के समय इकट्ठा है, जिससे जो है ग्राउंड वाटर कंटेमिनेशन की समस्या हो रही है। अब इसमें यह कहा गया कि ये जो कार्य है ये कार्य आने वाले समय में जो है वो स्टार्ट होगा और इसमें लगभग लगभग 185 से 377 दिनों का समय लगेगा। अब यहां पर इस बात को समझिए कि इतना अधिक समय क्यों, तो इसका स्पष्ट कारण है। याद रखिएगा कि धनराशि देने के बाद भी जो कचरा इकट्ठा है, याद रखिए इसकी मात्रा बहुत ज्यादा है। अब इतने टन कचरा अगर हमें जलाना है तो हमें इस कचरे को स्टेप बाय स्टेप एक एक करके जो है वो डिस्ट्रॉय करना होगा, क्योंकि मास लेवल पर अगर इसे डिस्ट्रॉय करा गया, जलाया गया, नष्ट करा गया तो ये वही प्रभाव देगा जो ऐसा आपको अभी इस दुर्घटना में दिख रहा है। तो एक step by step gradual manner में अगर इस स्थान से जहरीले कचरे को हटाकर इस स्थान से जो कंटेमिनेशन हुआ है उसे मुक्त कराना है तो स्टेप बाय स्टेप ही इसे करा जा सकता है। अब समस्या यह है कि सरकार के द्वारा ये जो कार्य धीरे-धीरे करके करा जाएगा, इसमें समय काफी लगा इस कंक्लूजन तक पहुंचने में। दूसरी बात यह है कि भाई जिस दौरान यह कार्य करा जाना है उस समय पर जो स्थान है उस स्थान की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी अथॉरिटीज की ही है। अब समस्या यह है कि भाई इस स्थान में अभी सुरक्षा की कमी के कारण आप पाएंगे कि लगातार ये छोटी-छोटी घटनाएं होती रहीं बीते समय में भी, सरकार के द्वारा या प्रशासन के द्वारा शायद उतना ध्यान नहीं दिया गया, तो ये एक बड़ी समस्या है। अब यहां समझिए ग्राउंड वाटर कंटेमिनेशन अर्थात भूमिगत जल का प्रदूषित होना ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है कारण स्पष्ट तौर पर जाने। याद रखिए कि मान लेते हैं, वैसे तो हर प्रकार का प्रदूषण हानिकारक है, पर मान लेते हैं कि हवा प्रदूषित हुई तो शायद आप उसके प्रदूषण करने वाले कारकों को वहां से हटा लें तो कुछ समय पश्चात प्राकृतिक तौर पर यह हवा साफ हो जाएगी। उदाहरण आप दिल्ली का देखें, एक सीजन में दिल्ली बहुत प्रदूषित होती है, पर अगर वो सीजन बीत जाता है तो प्रदूषण का स्तर कम हो जाता है। लेकिन इसी के वर्सेस आप हवा में देखें तो शायद आपको जो है वो कुछ चेंजेस दिखेंगे। लेकिन इसके कंपैरिजन में जब आप ग्राउंड वाटर को देखते हैं तब के केस में अगर एक बार किसी स्थान का भूमिगत जल प्रदूषित हो जाए तो उस भूमिगत जल के प्रदूषित होने के पश्चात दोबारा सामान्य परिस्थितियों को आने में हफ्तों, नो महीनों जी नहीं, सालों का समय लगता है, दशकों का समय लगता है, और कई बार ये दशक 50 इवन 60 इयर्स तक हो सकते हैं। अब अगर हम इस स्थान को देखें तो bhopal का ये एरिया काफी ज्यादा पहले भी विवादों में रहा और आज के समय यहां रहवास है, मानव बस्तियां हैं और ये भूमिगत जल का उपयोग कर रही हैं और वही भूमिगत जल इस जो कारखाना है इसके कचरे से प्रभावित हो रहा है। आपको नहीं लगता कि ये जो कंटेमिनेशन है ये लॉन्ग टर्म में किसी बड़ी डिजीज को, किसी बड़े आउटब्रेक को जन्म दे सकता है? इसी कारण जो है वो कोर्ट ने इस जहरीले कचरे के प्रबंधन के लिए सरकार को आदेश दिए और नो डाउट सरकार इसके लिए पैसा खर्च करके इसे डिस्ट्रॉय करने का कार्य भी करने वाली है। अपने आप को अपडेटेड रखें। इस प्रकार की चीजें अक्सर जो है वो मेन स्ट्रीम डिस्कशन में नहीं आ पाती, पर आपकी अवेयरनेस के लिए आवश्यक होती हैं। अब वो सभी एस्पिरेंट जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है और एक काफी अच्छी खबर भी है। याद रखें, StudyIQ के जो P2I batches हैं, अर्थात प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की तैयारी कराने वाले जो बैचेस हैं, ये लॉन्च हो चुके हैं। 7 मई से क्लासेस प्रारंभ होने वाली हैं। याद रखिएगा, इन क्लासेस में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो 27,999 की कॉस्ट पे एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही अगर आप ए के लाइव कोड का यूज करते हैं तभी ए के एल आई वी ई इस कोड का यूज करते हैं तभी आपको जो डिस्प्ले हो रहा कॉस्ट है विच इज सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, ये आपको देखने को मिलेगा। सेकंड बात याद रखिएगा, इस कोर्सेस में अर्थात प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की तैयारी कराने वाले इन बैचेस में याद रखें एसआईपी का कोर्स अर्थात सक्सेस इन प्रीलिम्स का प्रोग्राम इंक्लूडेड है। अर्थात अगर आप इन क्लासेस का पार्ट बनते हैं तो थ्री आर की डेली लाइफ क्लास से आपका प्री का सिलेबस और आपके मेंस का सिलेबस ये कवर कराया जाएगा। आप फुल प्रूफ रेडी होंगे आईएएस एग्जाम के लिए। पर प्री क्वालिफाई करने के परसेंटेजेस, चांसेस को इंक्रीज करने के लिए एक additional SIP success in prelims अर्थात क्रैश कोर्स इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइडेड का है।
इतना ही नहीं, जब आप इस कोर्स का पार्ट बनेंगे और फिर मेंस देने जाएंगे, प्री देने जाएंगे, प्री क्वालिफाई करेंगे, मेंस देने जाएंगे, तब की कंडीशन में आपका मेंस भी क्वालिफाई हो सके, इसके लिए मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम अर्थात एमआरपी प्रोग्राम की सुविधा प्रोवाइड करी जाएगी। अर्थात StudyIQ अपने खर्चे पर अपने प्रीमाइसेस में आपको दिल्ली में बुलाकर आगे की पूरी जर्नी प्ले कराएगा। इतना ही नहीं, मैं अगेन रिपीट करूं, 18 किताबों का सेट आपको कोरियर के माध्यम से पहुंचा दिया जाएगा। आपको कोई बुक्स लेने की आवश्यकता नहीं है, केवल और केवल अपने नोट्स बनाएं और तैयारी करें। साथ ही वन टू वन मेंटरशिप होगी, जिस दिन आप बैच ज्वाइन करते हैं उसी दिन आपको आपका मेंटर जो है वो कनेक्ट करेंगे और आप आगे पूरी जर्नी में उनके साथ होंगे। ये सब कुछ एक्सक्लूसिवली डिस्प्ले हो रहे 27,999 के कॉस्ट पर। अब मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आप सारे आईएएस एस्पिरेंट्स को इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.